8085 पिन डायग्राम देखिए, जो 8085 प्रोसेसर होता है वो आ, हमारी सीपीयू की तरह ही होता है। जो हमारे सिंपल कंप्यूटर्स होते हैं, ट्रेडिशनल कंप्यूटर्स होते हैं, उनकी तरह ही होता है। 8085 जो कि 8 बिट जनरल पर्पस माइक्रोप्रोसेसर है, जिसकी कैपेबिलिटी है 64 के एड्रेसिंग मेमोरी की कैपेबिलिटी है। टोटल 40 पिन्स इसकी होती हैं और प्लस 5 वोल्ट्स पावर सप्लाई की से रिक्वायर्ड होती है। ये ऑपरेट होती है 3 मेगाहर्ट्ज सिंगल फेज क्लॉक पे। ठीक है, ये तो हमारी 8085 है। इसके बारे में ये क्या करते हैं, कम्युनिकेट करती है पैराफेरल डिवाइसेस से। पैराफेरल डिवाइसेस कौन से, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, मेमोरी से या एक्सटर्नल सर्किट से भी कनेक्ट करती है, डाटा बसेस, एड्रेस बसेस और control status signals, external initiated signals और सीरियल इनपुट आउटपुट, इन सब का इसमें यूज होता है। अब हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। Pin diagram total 40 pin 8085 में यूज होंगी। इसकी फर्स्ट और सेकंड पिन जो कि X1 और X2 को शो करती है। ये X1 और X2 क्या है, ये क्रिस्टल होता है। क्रिस्टल जो कि RC network भी हो सकता है, रजिस्टर और कैपेसिटर, LC network भी होता है, इंडक्टर और कैपेसिटर नेटवर्क। ये टू पिन्स आपस में क्रिस्टल नेटवर्क के साथ कनेक्टेड होती हैं, जो कि ऑपरेट करती हैं 3 मेगाहर्ट्ज पे सिस्टम के साथ। और क्रिस्टल की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 6 मेगाहर्ट्ज की होती है। ये होती है फर्स्ट और सेकंड पिन। नेक्स्ट है थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ पिन। ये थर्ड पिन का यूज, रीसेट आउट पिन का यूज इसलिए किया जाता है ताकि माइक्रो प्रोसेसर को फिर से रीसेट किया जा सके। जो सिग्नल है वो क्या होता है, वो फिर से ऑपरेट यानी कि फिर से स्टार्टिंग कंडीशन में आ जाता है, रीसेट कंडीशन में आ जाता है। नेक्स्ट है फोर्थ और फिफ्थ पिन, एस ओ डी और एस आई डी, जो कि शो करती है सीरियल आउटपुट डाटा को और सीरियल इनपुट डाटा को। यानी जो हमारा डाटा होता है वो सीरियल में इनपुट फोर्थ पिन से सीरियल वाइज आउटपुट होता है और जो इनपुट होता है वो भी सीरियल वाइज होता है। वो सीरियल आउट और सीरियल इनपुट को शो करेंगे। नेक्स्ट है सिक्स पिन जो कि ट्रैप होती है। ये सिक्स पिन ये एक इनपुट पिन होती है जो कि नॉन मास्केबल इंटरप्ट को शो करती है। इसकी प्रायोरिटी सबसे ज्यादा होगी। नेक्स्ट सेवंथ, एट्थ और नाइन्थ पिन जो कि आर एस टी 7.5, 6.5 और 5.5 को शो करेगी। जो कि रीस्टार्ट इंटरप्ट्स होती हैं ये भी इनपुट होती हैं।
ये जो होती हैं ये वेक्टर्ड इंटरप्ट्स होती हैं जो ट्रांसफर करती हैं प्रोसेसर कंट्रोल को, जो हमारा प्रोसेसर होता है 8085 का, उसको एक पर्टिकुलर मेमोरी लोकेशन पे ट्रांसफर करती हैं। ये भी अपनी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग वर्क करती हैं और जो I N T R pin होती है टेंथ पिन, इस पिन से ज्यादा इनकी प्रायोरिटी होती है। और इनकी प्रायोरिटी क्या है, 7.5, यानी सेवन्थ पिन की प्रायोरिटी सबसे ज्यादा होगी, एट्थ की उससे कम होगी और नाइन्थ की उससे कम होगी। अपनी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग ये वर्क करती है। यानी अगर तीनों पे सिग्नल है तो 7.5 आर एस टी 7.5 होगा, इसका सिग्नल सबसे पहले प्रोसेसर के पास जाएगा, ये सबसे पहले एग्जीक्यूट होगा। नेक्स्ट है इंटरप्ट पिन, जो कि I N T R है, टेंथ पिन। ये इंटरप्ट रिक्वेस्ट होती है, ये जनरल पर्पस इंटरप्ट्स होती हैं, नॉर्मल इंटरप्ट्स होती हैं। जब भी कोई इंटरप्ट आती है, देखिए इंटरप्ट्स एक्चुअली में होती क्या है, इंटरप्ट्स क्या होती हैं, मान लो कि प्रोसेसर अपना काम कर रहा है, अगर हमने कोई कीबोर्ड से कोई की प्रेस की तो प्रोसेसर क्या करेगा, पहले अपना मेन फंक्शन रोक के जो की हमने प्रेस की है उसको शो करेगा। ये की जो प्रेस की है वो एक इंटरप्ट है प्रोसेसर के लिए, यानी कि अगर कोई बाहर से कोई फंक्शन आता है तो प्रोसेसर अपना काम रोक के पहले दूसरा फंक्शन परफॉर्म करता है और फिर उस फंक्शन को परफॉर्म करके अपने मेन फंक्शन पे आ जाता है। ठीक है ना। इंटरप्ट ट्रैप की सबसे ज्यादा प्रायोरिटी होती है, फिर 7.5, 6.5, 5.5 ये I N T R ये नॉर्मल इंटरप्ट होती है। नेक्स्ट है इलेवेंथ पिन, जो कि इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट होती है। ये एक आउटपुट सिग्नल शो करती है, इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट। इसका यूज क्या होता है, जब भी कोई इंटरप्ट आती है, देख, देखिए किसी प्रोसेसर है, बाहर से किसी ने इंटरप्ट भेजी कि हम, हम हमारा फंक्शन परफॉर्म करो, तो प्रोसेसर क्या करेगा, क्या करेगा, जैसे कोई अनदर मास्टर है जिसने प्रोसेसर को रिक्वेस्ट भेजी है, इंटरप्ट भेजी है, तो वो 8085 जो प्रोसेसर है वो अगर इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट भेजेगा कि मैं आपका काम करने के लिए रेडी हूँ, वो इंटरप्ट को एग्जीक्यूट करेगा और फिर अपने मेन फंक्शन पे आ जाएगा। ये इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट होती है, किसी को बताना कि मैं आपका फंक्शन कर रहा हूँ, जो आपका काम है वो कर रहा हूँ, ये एक्नॉलेजमेंट देना है। नेक्स्ट है twelfth to nineteenth pin, A D zero, A D seven, address और डाटा बसेस ये शो करती हैं। ये मल्टीप्लेक्स्ड होती हैं और इनको अलग करने के लिए लैच और डाटा बफर्स का यूज़ किया जाता है। देखिए क्या होता है ए डी ज़ीरो से ए डी सेवन जो एड्रेस और डाटा दोनों होती हैं, इन जो बसेस होते हैं इसमें एड्रेस और डाटा दोनों होता है। जो लोअर जो बिट्स होती हैं eight bits A D zero से ए डी सेवन ये शो करती हैं। अब एड्रेस को सेपरेट करने के लिए लैच का यूज़ किया जाता है और डाटा को सेपरेट करने के लिए डाटा बफर्स का यूज़ किया जाता है या फिर ट्रांसीवर्स का यूज़ किया जाता है। यानी कि हम क्या करते हैं कि इन दोनों को सेपरेट करते हैं, डीमल्टीप्लेक्स करते हैं, ठीक है। डीमल्टीप्लेक्स करने के लिए लैच और डाटा बफर्स लेते हैं। हमेशा याद रखना जो लैच होगा वो एड्रेस को सेपरेट करेगी, डाटा बफर्स डाटा को सेपरेट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी पिन, जो कि पिन शो करती है वी एस एस, ये ग्राउंड रेफरेंस प्रोवाइड करती है। अगर हम मान लो हमने चिप में किसी भी पिन के क्रॉस वोल्टेज शो करनी है तो इसके रेफरेंस में ट्वेंटी पिन के रेफरेंस में करते हैं, क्योंकि ये ग्राउंड होती है। नेक्स्ट है हमारी twenty first to twenty eight pin, twenty first to twenty eight pin जो कि सिंपल एड्रेस को शो करती है A eight to A fifteen. A zero से ए सेवन तो ये यहाँ पे आ गए डाटा के साथ, ये सिंपल एड्रेस होता है, इसके साथ कोई डाटा नहीं होता। इसके लिए हमें लैच की भी जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि ये सिंपल एड्रेस है, ये एड्रेस हमेशा ही एड्रेस बसेस में अवेलेबल रहता है क्योंकि एड्रेस है, सिंपल है, कोई जरूरत नहीं। Twenty first to twenty eight pin जो कि हायर ऑर्डर एड्रेस को शो करेगी। नेक्स्ट है twenty ninth pin, twenty ninth pin जो कि शो करेगी स्टेटस को एस जीरो, इसके बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे। Thirty pin address latch enable A L E, इस पिन का काम क्या होता है, देखिए एड्रेस और डाटा ट्वेल्व पिन से लेकर नाइनटीन पिन एड्रेस और डाटा होता है, दोनों जो बसेस होते हैं दोनों में दोनों एड्रेस डाटा होते हैं बसेस में, मल्टीप्लेक्स्ड होती हैं ये। तो एड्रेस लैच अनेबल पिन क्या करेगी, ये लैच के साथ कनेक्टेड होती है। लैच के साथ प्रोसेसर से लैच के साथ ये कनेक्ट होगी क्योंकि लैच क्या करता है, एड्रेस को सेपरेट करता है डाटा से। तो address latch pin, address latch enable जो कि लैच को अनेबल करती है, और जो क्लॉक पल्सेस होती हैं उसकी फर्स्ट साइकिल में address latch enable pin high होती है। जब ये पिन हाई होगी तो ये इंडिकेट करेगी कि लैच अनेबल है और वैलिड एड्रेस एड्रेस बसेस में आ चुका है। ये इसका काम होता है। नेक्स्ट पिन होती है थर्टी वन और थर्टी टू पिन जो कि रीड और राइट का फंक्शन परफॉर्म करेगी। सबसे पहले देखते हैं थर्टी टू पिन जो कि रीड पिन होगी, ये एक्टिव लो पिन होती है। जब ये पिन लो होगी ये इंडिकेट करेगी कि या तो इनपुट आउटपुट डिवाइस से या मेमोरी डिवाइस से रीड फंक्शन परफॉर्म हो रहा है। डाटा बसेस में डाटा अवेलेबल है रीड करवाने के लिए।
और राइट पिन राइट पिन क्या करेगी? ये भी एक्टिव लो होगी। ये इंडिकेट करेगी कि अगर हमने राइट फ़ंक्शन परफॉर्म करवाना है तो ये पिन लो होगी। और ये भी ये कि मेमोरी या इनपुट आउटपुट लोकेशन से डाटा राइट हो रहा है। क्योंकि डाटा हमेशा एड्रेस के बाद आता है। पहले बसेस में एड्रेस आता है, उस एड्रेस पे जो लोकेशन पे डाटा पड़ा होता है, फिर वो आता है। फिर हम देखते हैं कि रीड फ़ंक्शन परफॉर्म करवाना है या राइट फ़ंक्शन परफॉर्म करवाना है। नेक्स्ट है 33 और thirty fourth pin. Thirty three pin जो कि S1 ये भी स्टेटस को शो करती है। तो ट्वेंटी नाइन्थ पिन और थर्टी थ्री पिन के बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले थर्टी फोर्थ पिन देख लेते हैं, जो कि इनपुट आउटपुट मेमोरी को शो करेगी। अगर ये पिन लो होगी थर्टी फोर्थ पिन अगर ये पिन लो होती है तो मेमोरी से रीड या राइट फ़ंक्शन परफॉर्म होता है। और अगर ये पिन हाई होती है तो इनपुट आउटपुट से रीड या राइट फ़ंक्शन परफॉर्म होता है। ये डिसाइड करेगी कि मेमोरी वर्क कर रही है इनपुट आउटपुट वर्क कर रहा है। नेक्स्ट है 35 और 36 पिन 35 जो कि रीसेट इन को शो करेगी। जब भी कोई सिग्नल आता है तो ये pin reset in pin low हो जाती है। और जो प्रोग्राम काउंटर होता है, वो ज़ीरो पे सेट होता है। और जो बसेस होती हैं, वो ट्राई स्टेटिक होती है और माइक्रो प्रोसेसर भी रीसेट होगा। रीसेट इन नेक्स्ट है रेडी रेडी पिन जो कि थर्टी सिक्स पिन होगी, ये एक इनपुट पिन होती है। ये पिन शो करती है कि जो माइक्रो प्रोसेसर है वो रीड या राइट फ़ंक्शन परफॉर्म करवाने के लिए रेडी है। यानी डाटा को सेंड करने के लिए, एक्सेप्ट करने के लिए रेडी है, जो कि हाई होगा। थर्ड थर्टी सेवन पिन है क्लॉक। क्लॉक तो हम जानते हैं, क्लॉक का काम होता है क्लॉक पल्सेस जनरेट करना। क्लॉक क्या करेगी? क्लॉक पल्सेस जनरेट करेगी और ये शो करती है कि जैसे रीड फ़ंक्शन परफॉर्म हो रहा है तो कितने क्लॉक पल्सेस में हो रहा है, राइट फ़ंक्शन पर हो रहा है, कितने क्लॉक पल्सेस की ज़रूरत पड़ रही है। तो क्लॉक आउट क्या करता है? सिस्टम को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट है H L D A hold acknowledgement thirty eighth pin. देखिए जो थर्टी एट्थ पिन होगी वो थर्टी नाइन्थ पिन के बाद ही काम करती है, जो कि होल्ड पिन होती है। होल्ड पिन क्या होती है? जब भी कोई दूसरा मास्टर 8085 हमारा प्रोसेसर है, जब भी कोई दूसरा मास्टर 8085 प्रोसेसर की बसेस को यूज़ करना चाहता है तो मास्टर क्या करेगा? प्रोसेसर को एक रिक्वेस्ट भेजेगा, होल्ड रिक्वेस्ट। ये जो होल्ड रिक्वेस्ट होती है ये शो करती है कि आप अपनी बसेस को थोड़ी देर के लिए फ्री कर दीजिए ताकि हम आपकी बसेस को यूज़ कर सकें। तो प्रोसेसर क्या करता है? 8085 एक सिग्नल भेजता है होल्ड एक्नॉलेजमेंट का। एक्नॉलेजमेंट सिग्नल ये शो करता है कि हाँ, मैं अपनी बसेस को फ्री करने के लिए रेडी हूँ, जब तक तुम इस पे काम करोगे तब तक मैं अपना काम रोक दूँगा।
तो जैसे ही 8085 होल्ड एक्नॉलेजमेंट भेजता है तो क्या करता है प्रोसेसर जो 8085 प्रोसेसर है, वो अपने बसेस को फ्री कर देता है और मास्टर उन बसेस का यूज़ करता है। 8085 तब तक अपनी बसेस का यूज़ नहीं कर सकता जब तक कि मास्टर उसकी बसेस को फ्री नहीं कर देता। सेम वही काम कि अगर हम किसी को चीज़ देते हैं, हम उस चीज़ का यूज़ तब तक नहीं कर सकते जब तक कि कोई हमें वापस से हमारी चीज़ नहीं देगा। और अगर हम किसी को चीज़ देना चाहते हैं, आप होल्ड और हेल्ड से ही ले लीजिए कि अगर किसी ने आपसे कोई चीज़ मांगी कि मुझे आपकी ये चीज़ चाहिए तो वो आपको होल्ड सिग्नल देगा कि आप होल्ड कर लीजिए थोड़ा सा कि आप मुझे अपनी चीज़ दीजिए। तो फिर आप अगर आप देना चाहते हो तो उसे एक्नॉलेजमेंट दोगे कि हाँ मैं तुम्हें दे दूँगा, होल्ड एक्नॉलेजमेंट दे दी। फिर वो अपनी चीज़, आप उसे अपनी चीज़ दे देते हो कुछ टाइम पीरियड के लिए जब तक वो यूज़ करेगा। और जब मा, जब मास्टर होगा, जब बस इसको फ्री कर देगा तो प्रोसेसर फिर से अपनी बसेस को यूज़ करने लग जाएगा। नेक्स्ट है फोर्टी पिन वीसीसी ये पिन सप्लाई के लिए होती है, plus five volt power supply provide करती है चिप को 8085 को। अब ये तो हमारी पिन डिस्कशन हो गई, हमें एक चीज रह गई स्टेटस के बारे में जानना, यानी ट्वेंटी नाइन्थ पिन और थर्टी थ्री पिन, ट्वेंटी नाइन जो एस जीरो है, थर्टी थ्री पिन जो एस वन जो स्टेटस को शो करेगी। ये पिन शो करेंगे कि क्या फ़ंक्शन परफॉर्म हो रहा है और इनपुट आउटपुट मेमोरी के साथ शो करेंगे कौन सा फ़ंक्शन परफॉर्म हो रहा है। अगर एस जीरो स्टेटस जीरो है और एस वन वन है और इनपुट आउटपुट वन है, यानी इनपुट आउटपुट से फेच फ़ंक्शन परफॉर्म होगा। अगर जीरो वन है और इनपुट आउटपुट जीरो है, यानी मेमोरी से रीड फ़ंक्शन परफॉर्म होगा। अगर जीरो जीरो है दोनों पिन्स और वन है तो मेमोरी से राइट फ़ंक्शन परफॉर्म होगा। वन वन है और इनपुट आउटपुट मेमोरी जीरो है तो input output read function perform होगा। और अगर वन जीरो है और ये वन है तो input output write function perform होगा। यानी status S zero S one और इनपुट आउटपुट मेमोरी पिन्स आपस में मिल के वर्क करती हैं, मिलके डिसाइड करती हैं कि क्या करना है, फेच करना है, मेमोरी रीड राइट करना है और इनपुट आउटपुट रीड राइट करना है। ये हमारा eight zero eight five. Thank you.